हम लोग क्या बात कर रहे हैं इंडिया 16 के बारे में इंडिया 16 के बारे में हमें बेसिक्स बात कर लिए उसके बाद हम लोग इनिशल रिकोगनीशन की बात कर रहे हैं इनिशल रिकोगनीशन कि उफ Почему पी पी उसमें ने कुछ बात की ती इनिचल मिचन के बारे में के बारे में घर्काइब करें तो उसमें क्या था थिस पर कि एक यह अलोग हम लोग बोले थे यह इनिचल आजरें करें किसपे कोस्ट है इनिचल को पीनेशन हमारा होगा मेन के-headed कि यूद्स याज दर्ण जए से कि कि पर्शेस प्राइस सैमें लोग डिसकांट मायनस करते थे हम लोग रीबेट मायनस करते थे पर्ट यूविड प्रियसे प्राइस का और डिशूण्ट डिपि उसमें क्या गूत on में construction के दारान हमें पाई गई तो इनिशल इकोगनिशन किसके किस बारे में था जब हम construct or require करते ते यह क्या था construction करते वक्त और require करते वो जब हम कोई चीज खरिकते थे तो पर्चसे डिस्काउंट लेस्ट इस्ट इंपोर्ट और इसम करते तो इसमें एक और चीज था lcim i hope आपको याँ दो lcim क्या था लोकेशन और कंडिशन इंटेंडेट वर मैनेजमेंट इसमें कोई कुछ चीज एड करते थे लोग क्या क्या चीज इसमें थी consist of what हमने आपको बताया है और क्या इसको exclude करते हैं इसमें वो भी हमने बताया है ठीक है जैसे include क्या करते थे जैसे हम लोग site preparation expenses को इंक्लूट करते थे inspection testing professional charges cultivation expenses transport overhead cost ये सारे को add करते थे ठीक है और क्या exclude करते थे हम लोग exclude करते थे stop stop training operating losses relocation abnormal losses पूजा का expense हो गया allocated overhead advertisement expenses आयो previous video के बारे में आपको भी तक यादो इसमें एक और चीज़ हम लोग आयड करते थे provision for draw आपको यादो प्रोईजन फॉर डॉल यह भी आपका cost का पार्ट रहता था तो प्रोईजन फॉर डॉल हम लोगों ने आपको बताया कि कैसे present मतलब current estimates अपने future estimate पर जाते थे फिर इसको present value factor से पीवी निकालते थे इसका तो initial estimate होता था तो यह किस पर रिकार्ड होता था initial estimate फिर हमने आपको इक बात और बताय थी कि borrowing cost भी इसमें incurred होगा तो आड होगा तो यह रहा आपका initial recognition जब हम कोई भी चीज construct और acquire करते हैं कोई भी चीज नहीं हम लोग जब कोई भी पीपी construct और require करते हैं तो यह सारा process है उसके cost को recognize करने का ही just summary और just a recap I'm just telling you okay और इसमें दो नोट हमने बताया था कि इंटर department का जो आपका profit था उसको eliminate करना पड़ेगा और government grants कोई है तो उसको आप अब डिडेक्ट कर सकते हैं ठीक है चलिए अब आगे बढ़ते हैं अभी जिए हमने तो चलिए आप सभी फ्यूचर चाड़े recountants का आपने आपकी अपने यूट्यूब चैनल बेस वागत इसका नाम में clear C exams और हमारा विजन है to help everyone clear C exams the product quality education for free I repeat quality education for free आप मेरे साथ repeat कर सकते हो कर सकते हो I can and I will I can and I will and we will आज करें अभी करें और से बन के रहेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमने बात कर लिए acquire or construct की एक और recognition recognition के उपर अभी हम और बात करना है वह बात है जब exchange के case में क्या होगा recognition of PPE topic है अपना recognition of PPE जब PPE को recognize करेंगे जब कोई consideration नहीं रहेगा non-monetary consideration मतलब की exchange जब हम exchange करके acquire करेंगे तो क्या होगा non-monetary consideration हमने बात कर लिए कि बनाएंगे खरीदेंगे तो कैसे cost निकालेंगे उसका आप बात करते हैं तो क्या होता है अब इसमें दो cases है जब कोई भी ऐसे एक्षेंज करते हैं तो उसमें क्या होता है किसी भी चीज का कोई भी चीज उसके बदले में आप एक्षेंज कर रहा हो और उसके ऊपर जो जिस चीजब से एक्षेंज कर रहा हो उससका आपको वैल्यू पताय क्या दाम है मार्केन मार्केट में उसका क्या वेल्यू- Mirror फिए फिए वैल्यूस याँ फिएंट अब फिए वैल्यूस की वैल्यू को डेटर्माइन कर सकते हो और दूसरा केस जब जहांपर वैल्यू डेटर्माइन नहीं कि जा सकते, value not determined, आपने एक asset के बदले exchange किया, आपने इनको दिया, उन्होंने आपको दिया, तो इस case में मैं कैसे recording करेंगे, उसमें दो case हो सकता है, जो इन्होंने asset दिया, उसका आपको value पता है, और एक case में आपको value पता नहीं है, तो recognition उसका कैसे करेंगे तो चली वही देखते हैं कि हम लोग उसका कैसे recognition करेंगे लब एक पहले बात करेंगे जब उसका आपको value पता है कि मुझे क्या मिलने वाला है ठीक है तो उस case में हम क्या करेंगे अगर entry की बारे में मैं बात करूं तो entry सीधी होगी PPA account debit टू एसेट यह जो एक्षेंज मतलब जो आपने अक्वायर किया यह हो गया जो आपने उन से लिया है और जो आपने इन्हों ने दिया जो आपने उनको दिया तो PPA account debit टू एसेट अब इसके पहले आपने कुछ cash दिया होगा या फिर Cash लिया होगा या cash दिया होगा मतलब access cash शपोस कर इसका value 100 है ठीक है और इसका value 90 है तो आपको दस विर्पया देना पड़ेगा वैसे अगर इसका value 90 हो जाएगा थीक है? अकर आपके इसका वैल्यू 100 होजाए कहने का मतलब यह है कि यह रहा पीपी टू एसेट पीपी मतलब जो अक्वार किया हुआ मैं उसका भी एक्वांपल दे कि बताता हूं आपको क्लीर होजाएगा तुरत आप एक पीपी लेते हो ठीक है जिसके वैल्यू 110 है आप पीपी एकाउंटेपिड फैसेक्ट उसका वैलू हंडेड और आपके वैलू आपके असेट का वैलू 90 रुपीज था और आपने क्या किया टूडर कैश और पांच रुपया कैश में भी देडिया लेकिन अभी भी डिफरेंश पल्में चलना रहा है च्छीनमण में आगया कि कैसे गेंगों ट्रांसफर करते हैं यह बहुत बहुत easy है एक asset को debit करो दूसरे asset को credit करो और cash में अगर कुछ हुआ है तो हुआ है नहीं तो फिल और जो बचा उसको gain में डाल दो gain your loss as the case में भी आप उसको transfer कर सकते हो बहुत easy है चलिए अब आगे बढ़ते हैं दूसरा जहां पर कोई कोई commercial substance नहीं हो commercial substance का क्या मतलब होता है पहले यह समझ दे रहे हो तो हो गया प्यासेट में आपको कुछ दे रहे हो ना कुस्त ले रहे हो बस एसैट एक इससे दे रहे हो एक एसेट ले यह लेकिन कैस फ्लू पर कोई impact नहीं आ रहा ठीक है तो इसकेस में क्या होगा उसकेस में क्या आपको क्या करना है पीपी अकाउंट डेबिट टू एसेट यह आपका जो नियू एसेट है टू ओर लेसेट यह आपने दिया और यह आपने लिया यह हो गया आपको एक्षेंज का केस ठीक है कि इसमें भी कश अलेमेंट क्या आगर रहेगा तो क्या करेंगेगा इसमें अगर कोई कायू similar और हो रहेगा नहीं में जहां पर commercial substance है और जहां पर no commercial substance है इस case में सीधा PPE account debit to old asset यहां पर क्या होगा PPE to asset यहां पर cash भी रहेगा to cash और फिर buy cash दोनों case में हो सकता है और यहां पर exchange gain और loss भी हो सकता है क्योंकि आपको यहां पर fair value पता है और यहां पर कोई भी एक्चेंज gain और loss नहीं होगा यह रहा है एक्चेंज का recognition ऐसे होगा बहुत easy और उतना ज्यादा important भी नहीं है चलिए मूब करते हैं अगले टॉपिक पर और आपको हम लोग क्या बताएंगे अभी तक हमने हमने क्या क्या बताया आपको आपको recognition के पारे में हमने बता दिया है कि recognition में क्या क्या होगा चलिए अगली बात करते हैं अगली बात हम लोग को है acquisition of PPE on deferred credit basis on deferred credit basis अब deferred credit basis क्या होता है acquisition of PPE तो आपको पता यह है कि acquisition of PPE का क्या मतलब लेकिन यह deferred credit basis का क्या मतलब है हाँ deferred मतलब delay credit basis मतलब जब क्रेडिट के कोई product खरीता जाता है मतलब कि वेंडर से कोई product आपने खरीता है सपोस्करी नॉर्मली आप जब वेंडर से खरीते तो उसका credit रहता है दो महिने लेकिन deferred मतलब अब जब वेंडर से कोई भी product खरीते और उसका credit period हो गया दो महिने से ज्यादा सपोस्करी दो साल में आपको पेमेंट करना कोई भी आपने एसेट खरीदा है सपोस्करी कोई investment property है आपने खरीदी है और बोला वेंडर को भाई हम आने वाले तीन साल में आपका पेमेंट करेंगे और जो आपका जब acquire करते हैं पीपी जब acquire करते हैं तो उसमें हम यह देखते हैं कि जो नॉर्मल वेंडर से जब नॉर्मली हम कोई समान खरीदते हैं वेंडर से तो क्या उसका credit पिलोड रहते हैं अगर उससे ज्यादा है तो उसको बोलते हैं default credit basis सपोज करें एक ने इस चीज को समझाते हैं और उसको कैसे सॉल्प किया जागा बताते हैं ठीक है कि फॉर इग्जांपल चलिए एक्जांपल पे ध्यान दीता है कोई company suppose करी X limited एक company है उन्होंने purchase किया है P P कितने का suppose करी 5 लग का purpose purchase किया ठीक है उस पर credit period allowed कितना है credit period 2 year का date of purchase say 1-5-18 है ठीक है और date of settlement यह date of acquisition है और date of settlement मतलब कब तक कुछ settle हो जाएगा तो 1-5-20 हो गया दो साल का credit period जबकि नॉर्मल क्रेडिट पिरोड अलाओड है नॉर्मल क्रेडिट पिरोड अलाओड तो मन्त सम्झ में आ रहा है पर्टिस प्राइज चार लाओड चालीज़र चार लाओड चालीज़र पर्टिस प्राइज मतलब इस पर खरीदेंगे और जब क्रेडिट पिरिट मिला के देखा जाएगा तो पांस लाओड पाच मतलब फाइब लैक का हो जाएगा पर्टिस जो हम लोग प्रिपी करते हैं जब दो साल का क्रेडिट प्रिएट पर जब आप खरीदो गए तो उसमें क्या लगएगा इंट्रस्ट लगता है दो साल का अगर आज खरीदेंगे तो उसका प्राइज चार लाओड चालीज़र लेकिन अगर आप उसको डिफर्ड करके पेमेंट करतें तो पांचलाग रुप्या पूरा पेमेंट करना है तो यह कहानी है आज करेट में चार चालीज़र में पांच पर चास तो हमने वही कहा कि जो डिफर्ड करेड़ बेसिस पर होगा तो उसकेस में हम लोग कैसे रिकॉर्डिंग करेंगे तो इसकी दो बेसिकली एंट्री होती है एक पीकी टू टू एंडर और एक होता है फाइनांश कोस्ट टू बेरिंड है अब इसमें फाइनांस कोस्ट कै चार चाली से झोले के पांच लाग तक गया है। अबर इसको निकालने का तरीका है पूरा अला कला नहीं पर समझों फिर वेंडर अकाउंटट डेट टू बैंक हो जाएगा चार्च अलेस ठीक है वह ऐसे वेंडर अकाउंट डेपिट टू फैनन्स पर्स्ट अब सॉरी टू बैंक हो जाएगा 60K 60K ठीक है अब यह निकाला जाता है आयर विश्यस पर ठीक है आयर विश्यस पर मतलब की जो आपका 44 को पांच लग पहुचाने में कितना प्रसेंट इंटरस्ट रेट अव रिटर्न मतलब क्या रेट पे इस केस में क्या है अगर आप निकालोगे आयरा रिसका तो अभी आयरा निकालने में तो बहुत टाइम मैं बता देता हूं निकाला हुआ सिक्स पॉंट सिक्स परसेंट आया चार्ट चाली से जबाब पांच लाग जाओगे दो साल के अंदर ठीक है टू यह में पूर फुर्टी से फाइब लाग तक जाने में मतलब यह माना जाएगा कि आप सिक्स पॉंट सिक्स इरो के इंटरस्ट रेट से पैसा दे रहा हूं यह वह हो का आप जो इनीशेल रिकॉर्डिंगर इस पर करेंगे और फैनाने का त्रीक किया है हर सल ईंटरस्ट्ट रेट र norm से अपिंटरस् निकालए और उसको चाज करते हैगा उसको छालए जब सिर्फ इतना है कि जब आप नॉर्मल क्रोट से ज्यादा दिनों में चीज सिकली ज्यादा तो उस इंटरस्त को अपने फैनान्स कोस्ट मानेंगे ना कि पीपी में डालेंगे पीपी में सिर्फ उसका जो पड़िस प्राइस वही जाएगा और फैनान्स कोस्ट वह अलग रहेगा आप समझो उसको कापिटलाइज नहीं करेंगे हम लोग उसको फैनानस क कॉस्ट से आप अपने कॉस्ट को बढ़ा लोगे तो यह दो कहानी दो टॉपिक जो हमने आपको बताया एक फिर से मैं रिकाप कर देता हूं एक तो एक्विजीशन हमने किया था और रिकोगनीशन बोलीजे रिकोगनीशन ओफ पी पी ए ओन एक्शेंज वेसे ठीक है तो उसमें हमने आपको बताया वही एक तो पी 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 एकाउंट डेबिट टू कैश हमसरी टू ओल्ड एसेट यह निव एसेट अकाउंट डेबि टू ओल्ड एसेट हो जाएगा और जो भी डिफ्रेंस रहेगा जैसे यहां पर अगर कुछ पेमेंट किया तो टू कैश और बाई कैश कोई डिफ्रेंस रहेगा तो पी एल में चला जाएगा एक्शेंज का डिफ्रेंस और अगर यह है जब उसका वैल्यू आपको पता हो अगर नहीं है तो पीपी टू एसेट सिंपली कर देंगे क्योंकि इसका ओल्ड वैल्यू जो है वही मान लेंगे इसका सिंपली हमारे बुक में जो है वही उसका भी मान लेंगे दोनों एकदम आराम से सटफ हो जाएगा कोई टिंशन ही अगर इसमें कोई कॉमर्शल सब्से टेल दूसरा अपनी बात किए है कि जब deferred credit basis में अपनी finance cost को अलग करते हैं और PPE के cost को अलग कर देते हैं मतलब capitalization से PPE का होगा finance cost को capitalize नहीं करेंगे this will be your finance cost nothing else finance cost अलग रहेगा normal credit period से जब जब जादा होता है तो उसको बोलते deferred credit basis जैसे suppose कि normal credit period 2 महिने आप 10 साल में खरीद तो उससे कोई दिक्कत नहीं लेकिन जो उस driven उस duration में इंट्रस्ट या फिर आप जादा जो पैसा दे रहो उसको finance cost माना जाएगा आप financing करके बेसिकली चीज़ों को खरीद रहो not your doing capitalization आपके पास फंड नहीं या फंड के लिए फंड ले रहो उनसे मतलब डिले payment करना जब ही कॉस्ट आप की नहीं है ठीक है तो बस यह रहा आज के वीडियो में आजके ने इस वीडियो में मिलते आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए आप शभी का तहए दिल से शुक्रिया यह हमने अभी तक मैं आपको बता दूं कि आने वाले वीडियो तो वह में हम क्या बात करेंगे अभी तक हमने क्या पड़ा वह आपको पता चलिया होगा कि हमने रिकोग्निशन के बारे में बात कि है एट इनिश्यल स्टेस हूँ हम लोग रिकोर्ड करते हैं कॉस्ट ठीक है और उसमें हमने बात किया आप से थोड़ा बहुत एक्षेंज के बारे में और फिर एक बात कि अभी अपने डेफर क्रेड़ धित्र के बारे कि यसारी की सारी बाते रेकोघ्ण से रिले टीस हुप है तो रिकोघ्णीशव लोग है अब आता ऐँ अगला टॉपिक रेकोग्निशन का ही that is called subsequent recognition मतलब subsequent recognition मतलब आज पहला initial date पे तो आपने recognize कर लिया लेकिन future date पे अगर कोई evaluation हुआ कोई value में change वा तो उस समय हम लोग कैसे recognize करेंगे हम आने वाले वीडियो में उसी के उपर detail में चर्चा करेंगे चली आप से मिलते हैं उसमें आपने भी दो तीन दो मैंथर्जे कॉस्ट मैंथर्ड रिवैलिशन मैंथर्ड और जो जो मैंथर्जे हम लोग आप से बात करेंगे आने वाले वीडियो में क्या हमारा टॉपिक रहेगा हम रिवाब टीन दो क्या हम आप से कहा थिस स्ब्सक्राइब करेंपस्ट स्ब्सक्राइब कर दो मिलते वीडियो रदा लॉम्ब नी वा बीस्विनार का वीडियो था इने कीन आफ और बीना चूंगे लिए कम मूर आऊब आब न बाने श्च वीडियो शुक्रिया